हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? आज हम मिलकर सॉल्व करने वाले हैं animal kingdom के Top 50 questions और आज की वीडियो में हम नॉन कॉर्डेट्स तक के टॉपिक्स कवर करके चलेंगे, क्योंकि चैप्टर हमारा बड़ा है तो दो लेक्चर्स के अंदर इसको कवर करने वाले हैं, पहले नॉन कॉर्डेट्स तक और फिर आगे दूसरे लेक्चर में कॉर्डेट्स करेंगे। तो आज आपने animal kingdom चैप्टर में नॉन कॉर्डेट्स का लेक्चर लगा लिया, पीवाईक्यू सॉल्व कर लिए, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर क्वेश्चन सॉल्व कर लिए, और अब चलो साथ में मिलकर जिन टॉपिक से ज्यादा सवाल आते हैं, जिस तरह के ज्यादा सवाल आते हैं, ऐसे 50 क्वेश्चन साथ में सॉल्व करते हैं ताकि नॉन कॉर्डेट्स तक की आपकी तैयारी 100% पक्की हो जाए। लेकिन इससे पहले कि अपने क्वेश्चंस की तरफ बढ़ें, आपको एक इंपॉर्टेंट बात याद दिला दूं कि यार अगर आप सच में एक सीरियस NEET एस्पिरेंट हो और 2023 NEET की तैयारी एक स्ट्रक्चर्ड तरीके से हमारी टीम के साथ करना चाहते हो, तो यूट्यूब के बजाय आप अनअकैडमी की ऐप पर भी हमसे पढ़ सकते हो, प्लस या आइकॉनिक कोर्सेज में एनरोल करके। तो एनरोल करने के लिए आप कोड यूज करोगे आनंद, यानी ANAND। और इसके अलावा अगर आपको हमारी फेस टू फेस मेंटरशिप चाहिए, क्लासरूम में बैठकर हमसे पढ़ना चाहते हो, तो इसके लिए भी अनअकैडमी के ऑफलाइन सेंटर्स पर बैचेस लॉन्च हो चुके हैं NEET की प्रिपरेशन के लिए, तो वहां पर भी आप एडमिशन ले सकते हो। इस पूरी प्रोसेस में अगर आपको कोई भी डाउट है तो ये हमारा नंबर है, इस पर कॉल करके कभी भी आप हमारी टीम के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलो बिना टाइम वेस्ट किए अपने क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं क्या-क्या क्वेश्चंस हमको दिए हुए हैं। <coughs> अब इनमें से कौन से फाइलम में हमको रेडियल सिमेट्री मिलेगी हमारे animal kingdom के अंदर? शुरू करते हैं हम पॉरिफेरा से। तो पॉरिफेरा का तो मान के चलो उसमें कोई सिमेट्री नहीं होती है, किसी तरह की सिमेट्री उसकी बॉडी में हमको मिले जरूरी नहीं है, एसिमेट्रिकल बॉडी मान के चलो। लेकिन उसके बाद जो हमारे फाइला आते हैं, कौन से कौन से? पॉरिफेरा के बाद कौन से फाइला आएंगे? निडेरिया और टीनोफोरा। इन दोनों को आप कलेक्टिवली सीलेंट्रेटा बोल सकते हो और इन दोनों में ही रेडियल सिमेट्री हमको मिलती है। तो रेडियल सिमेट्री के लिए कौन सा यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा हमारा? सीलेंट्रेटा, जिसमें निडेरिया और टीनोफोरा ये दोनों ही फाइला हम इंक्लूड कर लेते हैं। रेडियल सिमेट्री इनकी बॉडी में प्रेजेंट होती है। इसके बाद देखो इनमें से कौन से फाइलम के पास ट्रू सीलोम होता है। तो अब यार बॉडी कैविटी तो सबके पास ही होती है, लेकिन ट्रू सीलोम हम उसको कब कह सकते हैं? वो सीलोम तब कहलाती है जब वो चारों तरफ से यार मीजोडर्म से कवर्ड हो, चारों तरफ से मीजोडर्म उसको लाइन कर रही हो, सराउंड कर रही हो। और इस तरह का ट्रू सीलोम पहली बार हमारे animal kingdom के अंदर हमको कहाँ मिलता है? देखो टीनोफोरा के पास तो है ही नहीं, प्लेटिहेल्मिन्थस के पास है नहीं। एस्केलमिन्थस में कभी-कभी हम देखते हैं कि उसके पास एक सीलोम टाइप की चीज होती है, लेकिन वो चारों तरफ से मीजोडर्म से सराउंडेड नहीं होता, मीजोडर्म पैचेस में होती है, बीच-बीच में डिसकंटिन्यूअस होती है। इसीलिए एस्केलमिन्थस की जो बॉडी कैविटी है उसको हम फॉल्स सीलोम या सूडोसीलोम बोल देते हैं, सूडोसीलोम बोल देते हैं। तो यहाँ पर ट्रू सीलोम किसके पास? सबसे पहले अपने animal kingdom में ट्रू सीलोम एनालिड के पास हमको मिलेगा। एनालिडा यहाँ पर हमारा सही आंसर हो गया।
लूज सेल एग्रीगेट हमको इनमें से किसकी बॉडी में मिलेंगे? तो यार अगर हम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो हमारे animal kingdom में सबसे लोअर लेवल क्या है? सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। अब एनिमल है तो वो multicellular तो होगा ही, लेकिन यार हमेशा जरूरी नहीं है कि अगर आप सेल्स के एक ग्रुप को इकट्ठा रख दो तो उसको टिश्यू ही बोलोगे, क्योंकि टिश्यू तब बनता है जब वो सेल्स एक कॉमन स्ट्रक्चर और फंक्शन शेयर करते हैं, कोऑर्डिनेटेड तरीके से आपस में काम करते हैं। लेकिन अगर आपने कुछ सेल्स को लेकर इकट्ठे रख दिया तो ये टिश्यू नहीं कहलाएंगे, सिर्फ ये सेल्स का एक लूज एग्रीगेट हो गया। और इसी तरह के एग्रीगेट से बनी होती है बॉडी हमारे स्पंजेस की, हमारे पोरिफेरा की। Cellular level of body organisation है, खूब सारे सेल्स तो हैं इनके पास, लेकिन इन सेल्स ने मिलकर टिश्यू नहीं बनाए हुए हैं, सिर्फ सेल्स के एग्रीगेट है, ठीक है। इसके बाद अगर कोई भी प्लेन जो कि सेंट्रल एक्सिस से पास हो रहा है वो एनिमल की बॉडी को दो आइडेंटिकल हाफ्स में डिवाइड कर दे, इस तरह की सिमेट्री को क्या कहते हैं? अगर किसी भी प्लेन के थ्रू बस सेंटर से पास करता हुआ कोई भी प्लेन ले लो, उस एनिमल की बॉडी दो बराबर टुकड़ों में बट जाती है, तो इस तरह की सिमेट्री को हम रेडियल सिमेट्री बोलते हैं, जो कि जैसा हमने देखा टीनोफोरा और निडेरिया इन दोनों फाइला में हमको नजर आएगी, रेडियल सिमेट्री कहलाती है। चलो, इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव ट्रैक्ट हमको कहाँ पे मिलता है? अब यार अगर आप बोल रहे हो कि किसी के पास कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम है, अगर आप बोल रहे हो कि किसी एनिमल का डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट है, तो इसका क्या मतलब होता है कि उसकी बॉडी में जो फूड है माउथ के थ्रू एंटर करेगा और फिर एनस के थ्रू वेस्ट मटेरियल्स निकलेंगे, तो इसको कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम कहा जाएगा कि हाँ दोनों कामों के लिए अलग-अलग अपर्चर है, अलग-अलग ओपनिंग है डाइजेस्टिव ट्रैक्ट की। लेकिन कई बार हम कुछ एनिमल्स में देखते हैं कि सिर्फ एक ही सिंगल ओपनिंग होती है, इंजेशन भी और इजेशन भी, जो भी आपको करना है इसी ओपनिंग के थ्रू करना पड़ेगा। और इस तरह की कंडीशन हमारे प्लेटीहेलमिन्थेस और टीनोफोरा, इन दोनों फाइला में हम देखेंगे कि माउथ और एनस अलग-अलग नहीं बल्कि डाइजेस्टिव सिस्टम की, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट की केवल एक सिंगल ओपनिंग हमको मिलेगी। इसके बाद मेटामेरिक सेगमेंटेशन किसमें मिलेगी? अब अगर किसी एनिमल की बॉडी पूरी तरह से एक्सटर्नली भी और इंटरनली भी सेगमेंट्स में डिवाइडेड होती है तो इन सेगमेंट्स को मेटामेर कहते हैं और हम बोलते हैं कि इसकी बॉडी में हमको मेटामेरिक सेगमेंटेशन नजर आ रही है। अब पहली बार इस तरह की कंडीशन आपको एनालिड्स में मिलेगी। अर्थवर्म की बॉडी अगर देखो, पूरी बॉडी में कुछ रिंग्स बने होते हैं, पूरी सेगमेंट्स में डिवाइडेड होती है, तो इस तरह की मेटामेरिक सेगमेंटेशन हमको अर्थवर्म की बॉडी में मिलेगी, यानी एनालिड्स में मिलेगी। और कई बार एस्केलमिन्थस में भी हम देखते हैं कि उनकी बॉडी में ऐसे सेगमेंट सेगमेंट नजर आते हैं, लेकिन असल में ये ट्रू सेगमेंटेशन नहीं है। जैसे उसके पास फॉल्स सीलोम होता है, वैसे ही सूडो सेगमेंटेशन भी हमको नजर आती है। बाहर बाहर तो सेगमेंट दिख रहे हैं, लेकिन असल में इंटरनली ये बॉडी सेगमेंटेड नहीं होती है। तो एनालिड्स के अंदर ट्रू मेटामेरिक सेगमेंटेशन मिल जाएगी, ठीक है, मिल गई। साइकॉन कौन से एनिमल्स में बिलोंग करता है? अब साइकॉन जो है ये एक तरह का स्पंज है, यानी किसका मेंबर है? अपने पोरिफेरा फाइलम का। क्या कह सकते हो पोरिफेरा के बारे में? कह रहे हैं कि यूनिसेल्यूलर या एसेल्यूलर होते हैं। नहीं यार, अगर वो एनिमल है तो उसका मतलब यही है कि वो multicellular है, यूनिसेल्यूलर तो हो ही नहीं सकता। दूसरा ऑप्शन सही है, multicellular तो है लेकिन टिश्यू ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। सेल्स तो इसके पास खूब सारे हैं but they are not organised into tissues, tissues नहीं बना रखे हैं उन्होंने। तो this is the correct description of our Porifera phylum, जिसका मेंबर साइकॉन है, ठीक है। अगर आप फूड पार्टिकल को एक स्पॉन्ज के ऑस्कुलम के पास रख दोगे तो क्या होगा? अब यार देखो, स्पंज की बॉडी में सिंपल सी चीज है, ऑस्टिया नाम की कुछ ओपनिंग्स होती हैं जिसके थ्रू कोई भी चीज उसकी बॉडी कैविटी में, उसके स्पंजोसील में एंटर करेगी, और कोई चीज अगर बाहर निकलनी है तो वो ऑस्कुलम नाम की ओपनिंग के थ्रू निकल जाती है। तो अब देखो सीधी सीधी बात है, ऑस्टिया किसी चीज की बॉडी में एंट्री के लिए है, स्पंजोसील में एंट्री के लिए है, और ऑस्कुलम से चीजें बाहर एक्सपेल की जाती है, निकाली जाती है। और अगर आप फूड पार्टिकल को इस ऑस्कुलम के पास रख रहे हो तो इससे इंजेक्शन तो हो नहीं सकता, फूड पार्टिकल बॉडी के अंदर एंटर नहीं कर सकता। ये ऑस्कुलम चीजों को एक्सपेल करने की ओपनिंग है, इसीलिए this food particle will be thrown away. ठीक है भाई। फिर देखो कैनाल सिस्टम किसका कैरेक्टरिस्टिक है? अब जो वाटर कैनाल सिस्टम होता है वो हमको स्पंजेस में, पोरिफेरा फाइलम के मेंबर्स में मिलता है, और ये बड़ा ही यूजफुल है। यही वाला सिस्टम है कि ऑस्टिया के थ्रू एंटर किया स्पंजोसील में, ऑस्कुलम के थ्रू निकल गए। हालांकि जैसे जैसे हम कई डिफरेंट क्लासेस की बात करते हैं तो ये वाटर कैनाल सिस्टम कॉम्प्लिकेटेड होता चला जाता है, इसमें बहुत सारे और पार्ट्स ऐड होते चले जाते हैं, लेकिन कुल मिला के बात यही है कि एक ओपनिंग के थ्रू चीजें एंटर करेंगी स्पंजोसील में और एक ओपनिंग के थ्रू बाहर निकल जाएंगी। लेकिन ये बहुत ही यूजफुल है कई सारे कामों के लिए। सबसे पहले तो न्यूट्रिशन, खाने पीने की चीजें बॉडी में आएंगी इस वाटर कैनाल सिस्टम के थ्रू। भाई ऑक्सीजन भी आएगा, रेस्पिरेटरी एक्सचेंज भी वाटर कैनाल सिस्टम करवा रहा है। इसके बाद अगर कोई वेस्ट सब्सटेंस एलिमिनेट करना है बॉडी से, कार्बन डाइऑक्साइड को भी निकालना है, तो ये भी वाटर कैनाल सिस्टम के थ्रू हो सकता है। और इवन रिप्रोडक्शन के लिए गैमेट्स तक, रिप्रोडक्शन के लिए गैमेट्स तक वाटर कैनाल सिस्टम की मदद से आते हैं। तो स्पंजेस में ये water canal system characteristic feature होता है जिसकी मदद से ये सारे काम स्पंजेस कर पाते हैं। ठीक है, इनमें से पोरिफेरा का कौन सा सेल है जो टोटीपोटेंट है और पावर ऑफ रीजनरेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है? तो यार जो टोटीपोटेंट सेल होते हैं, आर्कियोसाइट्स उनको कहा जाता है। पोरिफेरा के केस में ये ऐसे सेल्स हैं जो कि आगे जाके किसी भी तरह के सेल में बदल सकते हैं, इनमें इतना पोटेंशियल होता है, इसीलिए टोटीपोटेंट कह रहे हैं। They have the potential to become specialised, to become differentiated as any kind of cell. शरीर में कई तरह के सेल्स हैं, उनके अलग स्ट्रक्चर है, अलग फंक्शन है, और अगर एक टोटीपोटेंट सेल हमारे पास है तो ये आगे जाके उनमें से किसी भी सेल का स्ट्रक्चर और फंक्शन टेकअप कर सकता है।
ठीक है, fertilisation in Sycon is, Sycon क्या है? एक स्पंज है यार। अब स्पंजेस में इंटरनल फर्टिलाइजेशन होती है और साइकॉन के केस में क्रॉस फर्टिलाइजेशन हमको मिलेगी। हालांकि कई सारे स्पंजेस में हम देखते हैं कि हर्माफ्रोडाइट होते हैं, एक ही इंडिविजुअल जो है <coughs> स्पर्म्स और एग्स दोनों प्रोड्यूस कर सकता है, लेकिन क्रॉस फर्टिलाइजेशन यहाँ पर हमको मिलेगी, that is sperms and ova are produced by different individuals. ठीक है भाई, इसके बाद पॉरीफेरा का कैनाल सिस्टम किससे रिलेटेड नहीं है? रेस्पिरेशन से रिलेटेड है, न्यूट्रिशन से रिलेटेड है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से रिलेटेड है, लेकिन मूवमेंट ये नहीं करा सकता। अगर एक स्पंज सेसाइल है, मूव नहीं कर सकता, तो ये नहीं है कि वाटर कैनाल की मदद से वो मोटिलिटी शो करने लगेगा, नहीं भाई, मूवमेंट में इन्वॉल्व नहीं है। बाकी तीनों चीजों में हमारे स्पंजेस का वाटर कैनाल सिस्टम इन्वॉल्व होता है, उनकी हेल्प करता है। इसके बाद इनमें से कौन सा पॉरीफेरा का मेंबर नहीं है? तो साइकॉन, यूस्पंजिया और स्पंजिला। साइकॉन, यूस्पंजिया और स्पंजिला तीनों ही हमारे, इनके नाम से ही पता लग रहा है कई बार तो कि स्पॉन्जेस हैं, लेकिन अमीबा यार पॉरीफेरा क्या, ये तो एनिमल भी नहीं है, ये एक अमीबॉइड प्रोटोजोअन है, animal kingdom का भी मेंबर नहीं है, प्रोटिस्टा किंगडम का मेंबर है, प्रोटोजोआ में आ जाता है। ठीक है भाई, इसके बाद देखो सी एनिमन किसमें बिलोंग करता है? सी एनिमन हमारा सीलेंट्रेटा में हम इंक्लूड कर सकते हैं। सी एनिमन को किसमें डालते हैं? निडेरिया फाइलम के अंदर डालते हैं, और निडेरिया और हमारे टीनोफोरा के लिए ही सीलेंट्रेटा टर्म यूज किया जाता है। Sea anemone is a member of, you can say, Coelenterata. ठीक है भाई, इसके बाद देखो इनमें से कौन सीलेंट्रेट है? तो अगर ध्यान से देखोगे सी काउ, उसका नाम ही है इसलिए रखा गया क्योंकि वो एक मैमल है, और जो लैंड वाली काउ होती है उसका नेचर भी उसके जैसा होता है, सीधी सादी होती है, डोसाइल होती है। ठीक है, फिर सी क्यूकम्बर हमारा एकिनोडर्म हो गया। सी काउ क्या हो गई? ये तो यार कॉर्डेट में आ जाएगी, हमारा सी क्यूकम्बर एकिनोडर्म हो जाएगा। और उसी तरह से सी हॉर्स भी कॉर्डेट है, बोनी फिशेस में आता है, हिपोकैम्पस। बच कौन गया हमारे पास? सी फैन यानी गोर्गोनिया, जो कि निडेरिया फाइलम का मेंबर माना जा सकता है। ठीक है, इसके बाद देख लो हाइड्रा में waste material of food digestion and nitrogenous waste are removed respectively. तो फूड का जो वेस्ट है वो निकालने के लिए भी इसके पास एक ही ओपनिंग है, खाना खाने के लिए भी इसके पास एक ही ओपनिंग है। जैसे कि हम बोल रहे थे इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम हमको निडेरिया फाइलम के अंदर मिलेगा, तो माउथ के थ्रू ये तो वेस्ट निकालेगा जो डाइजेस्टिव वेस्ट होगा, और एक्सक्रीटरी वेस्ट निकालने के लिए इसको अपनी बॉडी वॉल का यूज करना पड़ेगा। तो mouth and body wall used for elimination of digestive and excretory waste respectively.
ठीक है भाई। इनमें से तो कौन सा एनिमल है जिसमें ये फीचर हमको मिलेंगे? डिप्लोब्लास्टिक होना चाहिए। अब डिप्लोब्लास्टिक कहाँ तक है? सिर्फ हमारा पोरिफेरा, निडेरिया, टीनोफोरा, प्लेटीहेलमिन्थस। प्लेटीहेलमिन्थस पे हमारे डिप्लोब्लास्टिक एनिमल खत्म हो जाते हैं, प्लेटीहेलमिन्थस से ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन चालू हो जाती है। ठीक है, तो हमें पहले जो तीन हमारे फाइला हैं पोरिफेरा, निडेरिया, टीनोफोरा, इसके ही मेंबर्स चुनने हैं। दूसरी बात, ए सीलोमेट होने चाहिए, ठीक है भाई, और रेडियल सिमेट्री होनी चाहिए। तो अब रेडियल सिमेट्री अगर है तो पोरिफेरा को भी आउट करो, उसके पास तो सिमेट्री नहीं होती। कुल मिला के हमें ऐसा ऑप्शन चुनना है जिसमें सारे मेंबर्स निडेरिया और टीनोफोरा के ही हों। तो देखो यार, यहाँ पे प्लेनेरिया आ गया, हटाओ इसे। फिर टीनिया, फेशियोला, ये सारे आगे के फाइला में आते हैं। एडेम्शिया, हाइड्रा और मियांड्रेना, ये अपना सही रहेगा क्योंकि अगेन यहाँ पर इसने फेशियोला को रखा हुआ है। तो एडेम्शिया हमारा सी एनिमोन, हाइड्रा तो है ही, निडेरिया और मियांड्रेना अपना brain coral. Again corals are going to belong in Cnidaria phylum. तो ये हमारा जो ऑप्शन सी है, इसमें मेंबर्स जो हैं यहाँ पर दिए हुए हैं लिस्ट में, ये तीनों वो हमारे क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहे हैं। डिप्लोब्लास्टिक भी हैं, प्लेटिहेलमिन्थस से पीछे पीछे का ही हमको लेना पड़ेगा क्योंकि प्लेटिहेलमिन्थस से ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन चालू हो गई। एसिलोमेट भी है, रेडियल सिमेट्री भी शो करते हैं। ठीक है भाई, इसके बाद देखो इनमें से कौन सा डिप्लोब्लास्टिक एनिमल है। वही बात है कि हमारे प्लेटीहेलमिन्थस फाइलम से ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन चालू हो जाती है, प्लेटीहेलमिन्थस फाइलम से ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन चालू हो जाती है, तो हमें उससे पहले पहले क्या ही लेना पड़ेगा कोई। तो देख लो यार, यहाँ पे पैरामीशियम को तो हटाओ, पैरामीशियम तो एनिमल ही नहीं है, तो डिप्लोब्लास्टिक का सवाल ही नहीं उठता। इसके बाद <clears throat> टीनिया सोलियम हमारा टेपवर्म, प्लेटीहेलमिन्थस, एस्कैरिस हमारा राउंड वर्म, एस्केलमिन्थस, तो एक ही बचा हमारे पास Pennatula, Pennatula which is the sea pen. ये हमारे पास केवल एक ही डिप्लोब्लास्टिक मेंबर दिए गए ऑप्शंस में से मिलता है क्योंकि प्लेटीहेलमिन्थस से ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन हो जाती है हमारे animal kingdom में शुरू। इसके बाद आ जाओ, नेमेटोब्लास्ट का फंक्शन क्या है सीलेंट्रेट के अंदर? हमारे सीलेंट्रेट के पास निडोसाइट या निडोब्लास्ट या नेमेटोब्लास्ट नाम के सेल होते हैं जिनमें नेमेटोसिस्ट नाम का स्ट्रक्चर होता है। स्टिंगिंग सेल्स भी इनको बोलते हैं। क्यों? क्योंकि नेमेटोसिस्ट की मदद से ये अपने प्रे को स्टन कर सकते हैं और प्रेडेटर को भी भगा सकते हैं, प्रेडेटर को भी स्टिंग कर सकते हैं। तो किस चीज में काम आ रहा है भाई? ऑफेंस और डिफेंस में काम आ रहा है नेमेटोब्लास्ट, क्योंकि उसके अंदर नेमेटोसिस्ट है, वो एक स्टिंगिंग सेल होता है। तो हमारे ज्यादातर जो निडेरिया हैं उनके टेंटिकल्स पे इस तरह के ये स्टिंगिंग सेल्स हमको मिलते हैं। ठीक है, कोरल्स कौन से फाइलम में बिलोंग करते हैं? जैसा कि अभी हमने मेंशन किया, मियांड्रेना का नाम आया, ब्रेन कोरल का नाम आया, ये होते हैं हमारे निडेरिया फाइलम के मेंबर। और निडेरिया टीनोफोरा, इन दोनों के लिए ही आप सिनोनिमसली सीलेंट्रेटा टर्म यूज कर सकते हो। हालांकि ये टर्म पहले यूज की जाती थी और आजकल के क्वेश्चन में कम ही चांस है कि सीलेंट्रेटा टर्म आएगा, डायरेक्टली निडेरिया या टीनोफोरा ही लिखा होगा आपके क्वेश्चन में। अच्छा, radially symmetrical diploblastic animal select करना है, तो देखो अगेन केवल हमारे पास यहाँ पे एस्केरिस राउंड वर्म हो गया, अर्थवर्म हमारा एनालिड हो गया, सिमिलरली लिवर फ्लूक, हाइड्रा केवल हमारे पास ऐसा ऑप्शन बचा जो निडेरिया फाइलम का मेंबर है और प्लेटीहेलमिन्थेस से पीछे पीछे, प्लेटीहेलमिन्थेस से जो प्रिमिटिव फाइला है उनके अंदर आ जाता है, बाकी सब उससे आगे के हैं। ठीक है, पॉलिप स्टेज हमें किसमें नहीं मिलेगी? अब पॉलिप और मेड्यूसा दो स्टेज होती हैं हमारे मेटाजेनेसिस शो करने वाले निडेरियन में, उनकी लाइफ साइकिल में दो स्टेजेस होती हैं। एक तो अम्ब्रेला शेप स्टेज होती है जिसमें टेंटिकल नीचे की तरफ है, और एक हमारी पॉलिप स्टेज होती है जिसमें टेंटिकल्स ऊपर की तरफ है। तो हम देखते हैं <coughs> कि हाइड्रा तो पॉलिप के फॉर्म में ही रहता है, हाइड्रा के टेंटिकल्स ऊपर ही रहते हैं, उसका डायग्राम बनाओगे तो कुछ इसी तरह से बनाते हो। ठीक है, ऑरेलिया हमारी जेलीफिश, इस जेलीफिश की ज्यादातर आप मेड्यूसा स्टेज देखोगे, रफली अगर आप बनाओगे, जो आपकी एनसीईआरटी में भी काफी रफली ही दिया हुआ है, इस तरह का कुछ डायग्राम दिया हुआ है कि टेंटिकल्स भाई नीचे की तरफ। तो ऑरेलिया यानी अपनी जेलीफिश, जेलीफिश के केस में ये कंडीशन हम देखते हैं कि ये पॉलिप के फॉर्म में हमको नजर नहीं आती है, बाकी हाइड्रा पॉलिप के फॉर्म में रहता है और बाकी कई सारे ऐसे हमारे, अ, क्या कहते हैं निडेरिया होते हैं जो कि इन दोनों ही फेजेस के बीच में ऑल्टरनेट करते हैं और मेटाजेनेसिस शो करते हैं। पॉलिप किसमें नहीं मिला हमको? ऑरेलिया में नहीं मिला, हमारी जेलीफिश में नहीं मिला। ठीक है, पोर्चुगीज मैन ऑफ वॉर हमने किसका नाम रखा हुआ है? Portuguese man of war common name हमने दिया हुआ है हमारे ओबे, ओबेलिया को। बोल दोगे तुम सीफर, Euplectella is a gift, is a precious gift presented in weddings in some countries. Meandrina तुम्हारा ब्रेन कोरल हो गया। फाइसेलिया हो गया तुम्हारा पोर्चुगीज मैन ऑफ वॉर। ठीक है, इसके बाद देखो कोम्ब जेली या सी वॉलनट कौन से फाइलम में बिलोंग करते हैं, तो ये जो कॉमन नेम्स हम यूज करते हैं ये हम यूज करेंगे अगेन हमारे टीनोफोरा फाइलम के मेंबर्स के लिए, क्योंकि इनके पास सिलिएटेड प्लेट्स होती हैं, इनकी बॉडी पे एक्सटर्नली लगी होती हैं एट रोज में, एट एक्सटर्नल रोज में हमें यहाँ पर सिलिएटेड प्लेट्स लगी हुई मिलती हैं, इसीलिए कोम्ब जेली या सी वॉलनट इनको नाम दिया हुआ है। किसको? टीनोफोर को। और टीनोफोरा के लिए ही सीलेंट्रेटा टर्म भी तुम यूज कर सकते हो सिनोनिमसली, लेकिन जब यहाँ पर टीनोफोरा साफ साफ बोला ही हुआ है तो टीनोफोरा सही आंसर मार्क कर दोगे, क्योंकि इसके अंदर तुम्हारे निडेरिया भी इंक्लूड हो जाएंगे, जो कि हमको नहीं करना है। ठीक है भाई, इनमें से कौन टीनोफोर है? अगेन हमारे पास सी हॉर्स तो कॉर्डेट हो गया, हमारे बोनी फिशेज में आएगा। सी काउ अगेन एक कॉर्डेट है। सी क्यूक्यूम्बर हमारा क्यूक्यूमेरिया निडेरिया हो गया। प्लूरोब्राकिया, प्लूरोब्राकिया टीनोफोरा का मेंबर है। और गिने चुने एग्जाम्पल्स आपको दिए हुए टीनोफोर्स के, तो उसमें एक ही दो नाम है जिसमें से एक प्लूरोब्राकिया हो जाता है। ठीक है भाई, टीनोफोरा में डाइजेशन कैसी होती है? आपकी एनसीईआरटी बुक में मेंशन्ड है कि डाइजेशन की जो प्रोसेस टीनोफोर्स में है बोथ इंट्रासेल्युलर और एक्स्ट्रासेल्युलर होती है। तो option C is our correct answer over here. ठीक है, इसके बाद देखो बायोल्यूमिनेसेंस किसकी प्रॉपर्टी है? अगर कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म लाइट एमिट कर रहा है, अगर कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म लाइट एमिट कर रहा है, the property to emit light is called bioluminescence and ctenophores are known for this property. Ctenophora के अंदर हमको ये मिलेगी, टीनोफोरा फाइलम के मेंबर्स में। अगेन यहाँ पर इन क्वेश्चंस में देख रहे हो सीलेंट्रेटा और टीनोफोरा दोनों चीजें दी हुई हैं, लेकिन जो चीज स्पेसिफिकली टीनोफोर्स के लिए है उसमें आप सीलेंट्रेटा आंसर नहीं कर सकते, क्योंकि उसके अंदर निडेरिया फाइलम भी इंक्लूड हो जाता है। तो टीनोफोरा ही बोलेंगे बायोल्यूमिनेसेंस के लिए। टीनोफोर्स में लोकोमोशन किसके मदद से होता है? तो लोकोमोशन के लिए सिलिएटेड कोम प्लेट्स की एट एक्सटर्नल रोज इनकी बॉडी पे होती है, जिसकी वजह से इनको कोम जेलीज का नाम भी दिया जाता है। Eight external rows of ciliated comb plates.
एट एक्सटर्नल रोज में ये हमको मिलेंगे। ठीक है, प्लेटीहेलमिन्थेस के लिए क्या बोल सकते हो? अब प्लेटीहेलमिन्थेस के लिए कितनी बार रिपीट कर चुके हैं, पहली बार हमको ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन animal kingdom में कहां पर मिलती है? प्लेटीहेलमिन्थ्स के अंदर। तो जहां पर भी डिप्लोब्लास्टिक लिखा है उसको तो मिटाई दो, ट्रिप्लोब्लास्टिक देखो, bilaterally symmetrical and एसीलोमेट लिखा है। यार ये बात सही है, इसके पास तीन जर्म लेयर्स तो होती हैं, वो अपनी एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म, बाइलेटरल सिमेट्री होती है, लेकिन इसके पास यार ट्रू सीलोम नहीं होता, ना ही सूडोसीलोम होता है। सूडोसीलोम भी हमको किसमें मिला था पहले? एस्केलमिन्थ में मिला था। तो यहाँ पर ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन, बाइलेटरल सिमेट्री, लेकिन सीलोम नहीं है इसके पास में, तो एसीलोमेट, यही हमको प्लेटीहेलमिन्थ को बोलना पड़ेगा। ठीक है, प्रोटोनेफ्रेडिया या फ्लेम सेल जो है वो किसकी चीज में हेल्प करते हैं? प्लेटीहेलमिन्थेस की। तो प्लेटीहेलमिन्थेस की जो एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर्स हैं उनको हम प्रोटोनेफ्रिडिया या फ्लेम सेल बोलते हैं। तो एक्सक्रीशन और ऑस्मोरेगुलेशन यहाँ पर हमारा सही आंसर है। एक्सक्रीशन में और अपने बॉडी फ्लूइड की वॉल्यूम और कॉम्पोजिशन को रेगुलेट करने में, यानी ऑस्मोरेगुलेशन में हेल्प करते हैं प्रोटोनेफ्रिडिया हमारे प्लेटीहेलमिन्थेस की। ठीक है, इसके बाद इनमें से किसके पास मीजोडर्म है लेकिन सीलोम नहीं है? मीजोडर्म किसके पास हो सकता है? जो डिप्लोब्लास्टिक है यार उन पे तो मीजोडर्म नहीं है, उनके पास सिर्फ एक्टोडर्म और एंडोडर्म है। लेकिन जैसे ही ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन चालू हो गई तो समझ लो उसके पास मीजोडर्म आ गया, तीसरी जर्म लेयर आ गई, इसीलिए हम उसको ट्रिप्लोब्लास्टिक कह रहे हैं। तो यानी कुल मिला के ये क्या पूछ रहा है कि ट्रिप्लोब्लास्टिक होना चाहिए, ऐसा एनिमल बताओ कि जो ट्रिप्लोब्लास्टिक तो है लेकिन सीलोम नहीं है उसके पास, ए सीलोमेट है। अभी अभी हम क्या देख रहे थे, कौन होता है ऐसा? यार हमारे फ्लैटवर्म होते हैं। प्लेटीहेलमिन्थेस फाइलम के मेंबर्स को ही कॉमनली फ्लैटवर्म बोलते हैं बिकॉज उनकी बॉडी डोर्सोवेंट्रली फ्लैटेंड होती है। तो प्लेटीहेलमिन्थेस फाइलम के जो फ्लैटवर्म है उनके पास ऐसी कंडीशन है कि यार ट्रिप्लोब्लास्टिक तो वो हो गए हैं लेकिन अभी उनके पास सीलोम नहीं है। मीजोडर्म उनके पास है लेकिन मीजोडर्म चारों तरफ से सराउंडेड एक बॉडी कैविटी, एक ट्रू सीलोम नहीं बना रही है। तो ट्रिप्लोब्लास्टिक एसीलोमेट एनिमल यहाँ पर हो गए हमारे फ्लैटवर्म। बाकी राउंड वर्म जो है हमारे एस्केलमिन्थस, ये they have a pseudocoelom, they have no coelom ऐसा हम नहीं कहेंगे। अर्थवर्म और हीरोडिनेरिया ये तो हमारे एनालिड हो गए, इनके पास तो होता ही है ट्रू सीलोम, तो we can not say they have no coelom. ठीक है भाई, इसके बाद मोनोशियस इनमें से कौन है? अब मोनोशियस से हमारा क्या मतलब होता है? मोनोशियस यानी ऐसा जिसमें मेल और फीमेल अलग नहीं होते हैं, जिसमें बाइसेक्सुअल कंडीशन होती है, या क्या कह सकते हो एनिमल्स के केस में हम यूज करते हैं टर्म हर्माफ्रोडाइट।
ठीक है, तो इनमें से कौन सा ऐसा है जो मोनोशियस होगा? जानते ही हैं हम, नीरिस, एस्केरिस, पेरीप्लानेटा। नीरिस हमारा एक एनालिड है, एनालिड्स में हम मोस्टली यही देखेंगे कि ये मेल और फीमेल अलग अलग होते हैं। फिर पेरीप्लानेटा है अपना कॉकरोच, कॉकरोच में भी मेल और फीमेल अलग होता है, बाइसेक्सुअल कंडीशन नहीं होती, मेल कॉकरोच अलग रहता है, फीमेल अलग रहती है। और एस्कैरिस के अंदर भी मेल और फीमेल अलग होते हैं। एस्कैरिस हमारा राउंड वर्म है, लेकिन सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म इसके अंदर भी हमको मिलेगा। फेरेटिमा यानी हमारा अर्थवर्म, इसमें यार मेल और फीमेल कुछ अलग अलग नहीं होता है। टेस्टिस और ओवरी एक ही इंडिविजुअल के पास होते हैं, स्पर्म्स और एग्स प्रोड्यूस करने की एबिलिटी एक ही इंडिविजुअल रखता है, तो इसको हम मोनोशियस यानी बाइसेक्सुअल मानेंगे। किसको? अर्थवर्म को। हालांकि ये भी एक एनालिड है, लेकिन ये बाइसेक्सुअल है। इसके बाद देखो इनमें से कौन से एनिमल की अनसेगमेंटेड बॉडी है। अब हम देखते हैं कि एनालिडा फाइलम से ट्रू सेगमेंटेशन चालू हो जाती है, हमें ट्रू मेटामेरिक सेगमेंटेशन मिलने लगती है। तो हमारे अर्थवर्म के पास, लीच के पास, ये दोनों क्योंकि एनालिड हैं, ये दोनों क्योंकि एनालिड हैं तो इनके पास तो ट्रू सेगमेंटेशन होगी। कॉकरोच भी हमारे ऑर्थ्रोपोडा फाइलम में आता है, तो ऑर्थ्रोपोड्स की बॉडी भी सेगमेंटेड होती है। एनालिडा और ऑर्थ्रोपोडा, इनमें तो कोई सवाल ही नहीं उठता, इनके मेंबर्स की बॉडी सेगमेंटेड होनी ही होनी है, मेटामेरिक सेगमेंटेशन उसमें मिलनी ही मिलनी है। लेकिन एस्कैरिस कौन है? एस्कैरिस है अपना राउंड वर्म, और जरूरी नहीं है कि इनकी बॉडी में हमको सेगमेंटेशन मिले, इनकी बॉडी में इनफैक्ट ट्रू सेगमेंटेशन हमको मिलती ही नहीं है। तो एस्कैरिस हमारे पास अनसेगमेंटेड बॉडी वाला हो गया यहाँ पे। बाकी अर्थवर्म और लीच एनालिड है, कॉकरोच ऑर्थ्रोपॉड है, तो उनमें सेगमेंटेशन मिलेगी। इसके बाद देख लो एनालिड में लार्वा की फॉर्मेशन नहीं होती, लेकिन जब लार्वा होता है तो क्या कहलाता है? अब यहाँ पे ट्रोकोफोर हम कह सकते हैं। ट्रोकोफोर एक ऐसा लार्वा है जो कि मोलस्क में भी हमको मिलेगा और ज्यादातर मरीन हैबिटेट में रहने वाले एनालिड के अंदर भी हमको इसी नाम का लार्वा मिलेगा। एक फ्री स्विमिंग लार्वा है जो मरीन एनालिड्स में हमको मिलता है। It is a free swimming larva of mollusc and marine annelids, trochophore larva. ठीक है भाई। इसके बाद देखो इनमें से कौन से एनिमल में लार्वल स्टेज नहीं होती है। लार्वल स्टेज नहीं होती मतलब डायरेक्ट डेवलपमेंट। ऐसा नहीं है कि एडल्ट में डेवलप होने से पहले, फुल्ली डेवलप होने से पहले कोई अलग ही स्टेज आ रही है, लार्वा की स्टेज आ रही है। तो देखो यार फेरेटिमा में ऐसा तुम देखोगे, फेरेटिमा के केस में यानी अर्थवर्म के केस में देखोगे कि डायरेक्ट यंग वंस जो प्रोड्यूस होते हैं सिर्फ साइज में ग्रो करते हैं, बाकी इनडायरेक्ट डेवलपमेंट नहीं है। लार्वल स्टेज यहाँ पर तुमको नहीं मिलेगी। बाकी देखो फ्रॉग के अंदर तो जानते ही हैं सब कि टैडपोल नाम का लार्वा होता है, एस्कैरिस यानी राउंडवर्म, और हमारा टीनिया टेपवर्म।
<coughs> ये क्योंकि पैरासाइट है तो पैरासाइट्स के केस में तो हम ज़्यादातर यही देखते हैं कि इनकी लाइफ साइकिल बड़ी कॉम्प्लेक्स होती है, कई सारी लार्वल स्टेजेस से होते हुए ये गुजरते हैं। तो लार्वा, एस्कैरिस, टीनिया और फ्रॉग तीनों में प्रेजेंट होगा। किसमें नहीं मिलेगा दिए गए ऑप्शंस में से? अर्थवर्म में कोई लार्वा हमको नहीं मिलता है। इसके बाद इनमें से कौन सा कैरेक्टरिस्टिक सभी ऑर्थ्रोपॉड्स में हमको मिलता है? तो जॉइंटेड अपेंडेजेस। ऑर्थ्रोपोडा फाइलम का नाम ही इसीलिए रखा है, ऑर्थ्रोस मतलब जॉइंट और पोडा मींस अपेंडेजेस या लेग्स। तो जॉइंटेड अपेंडेजेस की प्रेजेंस सभी ऑर्थ्रोपोड्स में मिलेगी, भले ही मेटामॉर्फोसिस हो या ना हो, भले ही वो विंग्स पोजेस करें ना करें, या ट्राकिया की मदद से रेस्पिरेशन करें ना करें। अब मैं अपने हैबिटेट के हिसाब से अलग अलग ऑर्थ्रोपोड्स में रेस्पिरेटरी स्ट्रक्चर्स भी डिफरेंट है, जरूरी नहीं है सबके पास ट्राकिया हो, मगर जॉइंटेड अपेंडेजेस सबके पास होनी ही होनी है इस पूरे फाइलम में। ऑर्थ्रोपोडा फाइलम के मेंबर्स में सभी फीचर्स हैं, इनमें से किसको छोड़ के? यार काइटिन का बना हुआ एक्सटर्नल स्केलेटन तो होता है, एक्सोस्केलेटन होता है उनके पास, कंपाउंड आईज भी उनके पास प्रेजेंट होती हैं, माल्फिजन ट्यूब्यूल की मदद से भी वो एक्सक्रीशन करते हैं। हालांकि जरूरी नहीं है कि सारे ऑर्थ्रोपोड्स हमारे माल्फिजन ट्यूब्यूल्स का ही यूज करें, लेकिन ब्लड वैस्कुलर सिस्टम, उनका जो सर्कुलेटरी सिस्टम है यार वो क्लोज्ड नहीं होता। Close circulatory system is not a characteristic of arthropods. किसमें ये हमको मिलता है? एनालिड्स में हमको मिलता है। This is an exception to the features of arthropods. बाकी सारी चीजें मिलेंगी, काइटिनस एक्सोस्केलेटन मिलेगा, कंपाउंड आईज मिलेंगी, एक्सक्रीशन के लिए माल्फिजन ट्यूब्यूल्स मिलेंगे, लेकिन क्लोज टाइप का ब्लड वैस्कुलर सिस्टम ऑर्थ्रोपोड्स के केस में हमको नहीं मिलेगा। ठीक है। कॉकरोच, हाउस फ्लाई और मॉस्किटो, इन सबको हम इंसेक्ट में क्यों डालते हैं? अब ऑर्थ्रोपोडा तो हमारा फाइलम हो गया, उसके अंदर इंसेक्टा नाम की एक क्लास है जिसमें कुछ ग्रुप्स को हमने डाल रखा है, कुछ ऑर्गेनिजम्स को हमने प्लेस किया हुआ है। किस हिसाब से किया हुआ है, उनमें क्या कॉमन चीज है? पहले लिखा है कि काइटिनस एक्सोस्केलेटन, वो तो यार सभी ऑर्थ्रोपोड्स के पास होता है। And body divided into head and cephalothorax, नहीं, इंसेक्ट्स के केस में उनकी बॉडी को हम हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन में डिवाइड कर सकते हैं। तो यहाँ पे six legs, compound eyes, body divided into head, thorax, abdomen, ये हमारी इंसेक्टा क्लास के सही कैरेक्टरिस्टिक इसने बता रखे हैं। तो क्यों उनको प्लेस किया हुआ है इसके अंदर? क्योंकि ये सारी चीजें उनमें है कि हमारे ऑर्थ्रोपोड्स में जिनके पास ये ये चीजें होती हैं, ये ये फीचर्स होते हैं, उनको हम इंसेक्टा नाम की क्लास में अलग रख देते हैं। इसके बाद इनमें से कौन लिविंग फॉसिल है? तो लिमुलस को, लिमुलस को यानी हमारे किंग क्रैब को लिविंग फॉसिल की कैटेगरी हमने दी हुई है। ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो कि over a very long period of time बदले नहीं हैं, over a long evolutionary period उनमें कुछ खास चेंज नहीं आया है, पहले जैसे ही अभी भी हैं, उनको हम लिविंग फॉसिल्स कहते हैं। और हमारा लिमुलस यानी किंग क्रैब इसका एग्जाम्पल हो जाता है। इसके बाद देखो ग्रेगेरियस पेस्ट इनमें से कौन सा है? अब है तो ये सारे इंसेक्ट ही, एडिस और क्यूलेक्स दोनों मच्छरों के नाम है। एपिस हम हनी बी के लिए जीनस नेम यूज करते हैं। लोकस्टा, जिसको टिड्डी बोलते हैं और कॉमनली लोकस्ट बोलते हैं, ये ग्रेगेरियस पेस्ट हैं, यानी बहुत सारे मिलकर आते हैं झुंड में और एग्रीकल्चरल फील्ड्स को डिस्ट्रॉय करने का काम करते हैं। ग्रेगेरियस पेस्ट है, अगर एक दो आएगा तब तो उनको मार दिया जाएगा, लेकिन लार्ज नंबर में ये अटैक करते हैं फील्ड्स को और उनकी जो भी प्रोडक्टिविटी होती है उसको खत्म कर देते हैं। These are the gregarious pest. ठीक है, इसके बाद ऑर्थ्रोपोड एनिमल्स में एक्सक्रीशन किसकी मदद से होती है? जैसे कि हम कह रहे थे माल्फिजन ट्यूब्यूल तो होते ही होते हैं, जैसे कि आप कॉकरोच में देखोगे, लेकिन अब यार सारे के सारे ऑर्थ्रोपोड टेरेस्ट्रियल थोड़े हैं, सब अलग-अलग हैबिटेट में भी रहते हैं। तो ग्रीन ग्लैंड्स हम देखेंगे, ग्रीन ग्लैंड्स या एंटेनल ग्लैंड्स हमारे पास क्रस्टेशियंस वगैरह में, और उसी तरह से कुछ ऑर्थ्रोपोड्स में कॉक्सल ग्लैंड नाम के एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर भी होते हैं। तो डिफरेंट हैबिटेट्स में रहने वाले ऑर्थ्रोपोड्स अलग-अलग तरह के एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर्स भी पोजेस करते हैं, रेस्पिरेटरी स्ट्रक्चर्स भी पोजेस करते हैं, और ये सभी हमको ऑर्थ्रोपोड्स के अंदर मिल जाएंगे। इसके बाद देखो इनमें से इंसेक्ट का सबसे इंपॉर्टेंट फीचर कौन सा है? तो कंपाउंड आईज उनके पास होती हैं, एब्डोमेन उनके पास होता है, थ्री पेयर्स ऑफ लेग्स उनके पास होने चाहिए। हम देखते हैं ना कि कुछ ऑर्थ्रोपोड्स ऐसे भी हैं जिनके पास एट लेग्स है, जैसे स्पाइडर होता है उसके पास फोर पेयर होते हैं लेग्स के, लेकिन इंसेक्ट के अंदर, इंसेक्टा क्लास के अंदर हमने उन्हीं को रखा हुआ है जिनके पास थ्री पेयर्स ऑफ लेग्स हैं। सिक्स लेग्स जिनके पास होते हैं वो ही इंसेक्ट कहला सकते हैं। <coughs> ठीक है, इनमें से कौन सा एनिमल इंसेक्ट नहीं है? तो हनी बी यानी एपिस, कॉकरोच यानी पेरीप्लानेटा, और तुम्हारा सिल्कवर्म यानी तुम्हारा बॉम्बिक्स। ये तो तुम्हारे इंसेक्ट में आ जाते हैं, लेकिन स्कॉर्पियन, स्कॉर्पियन होना चाहिए था यहाँ पे, स्कॉर्पियन तुम्हारा ऑर्थ्रोपॉड तो है लेकिन ये इंसेक्ट के अंदर नहीं, एरेक्निडा नाम का हमारे ऑर्थ्रोपोड्स के अंदर एक ग्रुप है उसका मेंबर है, एरेक्निड कहलाता है, इंसेक्ट नहीं कहलाता है। ठीक है, इसके बाद कौन सा मोलस्क टस्क शेल कहलाता है? तो डेंटेलियम नाम के मोलस्क के लिए टस्क शेल टर्म हम यूज करते हैं, डेंटेलियम के लिए टस्क शेल यूज करते हैं। ठीक है, इसके बाद इनमें से कौन सा कैरेक्टरिस्टिक मोलस्का फाइलम का नहीं है? तो soft body, soft bodied animals तो होते ही हैं मोलस्का में, covered by a shell, soft body है। सेगमेंटेड बॉडी यार हमें मोलस्क में नहीं मिलेगी, हालांकि हमारे एनालिड से बॉडी में सेगमेंटेशन चालू हो जाती है, लेकिन मोलस्क की बॉडी में तुम्हें सेगमेंटेशन नजर नहीं आएगी।
तो सेगमेंटेड बॉडी इसका फीचर नहीं है। बाकी सीलोम तो होगा ही होगा, ट्रिप्लोब्लास्टिक तो होगा ही होगा, क्योंकि ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन जब शुरू हो गई animal kingdom में, उससे आगे फिर तुमको डिप्लोब्लास्टिक एनिमल नहीं मिलेंगे, सारे के सारे ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं, क्योंकि एक असेंडिंग ऑर्डर में हम चल रहे हैं। जब हम डिफरेंट फाइला के बारे में पढ़ रहे हैं तो और कॉम्प्लेक्स और वेल डिफरेंशिएटेड बॉडी होती जाती है, वापस प्रिमिटिव की तरफ तो नहीं जाएगी। तो सीलोम भी रहेगा, ट्रिप्लोब्लास्ट भी कंडीशन भी रहेगी, सेगमेंटेशन नहीं रहती है मोलस्क में। इसके बाद एनालिडा और मोलस्का का कनेक्टिंग लिंक कौन है? इसका नाम नियोपाइलिना है। इन दोनों के बीच में कनेक्टिंग लिंक होने के साथ ही साथ ये एक लिविंग फॉसिल भी है, और नियोपाइलिना को कनेक्टिंग लिंक इसीलिए कहा जाता है कि है तो वो मोलस्क जैसा ही, उसके ऊपर एक शेल है, प्रिमिटिव सा है, लिविंग फॉसिल, इसीलिए उसको नाम दिया हुआ है, लेकिन उसकी बॉडी में तुम्हें कुछ सेगमेंटेशन सी नजर आती है। एनालिडा के बाद मोलस्का फाइलम आता है और मोलस्क में तुमको सेगमेंटेशन नहीं मिलती उनकी बॉडी में, लेकिन नियोपाइलिना एक ऐसा मोलस्क है जिसकी बॉडी में एनालिड जैसी सिमिलर कुछ मेटामेरिक सेगमेंटेशन सी नजर आती है, इसीलिए उसको कनेक्टिंग लिंक तुम बुला सकते हो। इनमें से कौन सा मोलस्क है? अब देखो यार, सी हॉर्स तो हम पहले ही बोल चुके हैं कि हमारा कॉर्डेट है। सी माउस <coughs> तुम्हारा सी हॉर्स और sea cow, sea horse and sea cow, both of these are chordates, ठीक है। सी माउस तुम्हारा एफ्रोडिटी हो गया, एनालिडा में आता है, मोलस्का में नहीं आता है। और सी हेयर यहाँ पे तुम्हारा सही आंसर हो जाएगा, यानी एप्लाइशिया। दिए गए ऑप्शंस में से ऑप्शन सी, सी हेयर तुम्हारा मोलस्का का मेंबर है, बाकी दो कॉर्डेट हैं, एक एनालिड है। इसके बाद इनमें से बॉडी फीचर और एनिमल का करेक्ट कॉम्बिनेशन कौन सा है? तो कह रहा है कि कैनाल सिस्टम एस्टेरियस में मिलेगा। अब एस्टेरियस तो तुम्हारा स्टारफिश हो गया, और कैनाल सिस्टम मिलता है तुम्हें स्पंजेस में, ठीक है। मेटाजेनेसिस तुम्हें मिलती है कुछ ऐसे निडेरियंस में जो कि तुम्हारे आ, क्या कहते हैं, पॉलिप और मेड्यूसा फेज के बीच में ऑल्टरनेशन करते हैं, तो इसका ओबेलिया इसने एग्जाम्पल दे रखा है। डोर्सल नर्व कॉर्ड फेरेटिमा में कैसे मिल सकती है? डोर्सल नर्व कॉर्ड इस तरह का वेल डेवलप्ड जो नर्वस सिस्टम है ये तुम्हें अर्थवर्म में बिल्कुल नहीं मिलेगा। And muscular pharynx is also not a characteristic feature of Taenia. तो यहाँ पे मेटाजेनेसिस का सही एग्जाम्पल ओबेलिया दिया हुआ है। बाकी कैनाल सिस्टम तुमको एकिनोडर्म में नहीं मिलता है, वाटर वैस्कुलर सिस्टम मिलता है। डोर्सल नर्व कॉर्ड फेरेटिमा में नहीं हो सकती and muscular pharynx is not a feature of Taenia.
एकिनोडर्मेटा मेंबर का एक स्पेसिफिक सिस्टम होता है जिसको क्या कहते हैं, जो और किसी फाइलम में नहीं मिलेगा, वाटर वैस्कुलर सिस्टम कहलाता है। जिस तरह से कैनाल सिस्टम डिफरेंट सब्सटेंसेस की ट्रांसपोर्टेशन में मदद करता है, वाटर कैनाल सिस्टम किसकी, पोरिफेरा की, उसी तरह से एकिनोडर्माटा के पास एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, इसका वाटर वैस्कुलर सिस्टम। फिर एकिनोडर्म का लोकोमोटरी ऑर्गन क्या कहलाता है, ट्यूब फीट इसको कहते हैं। हमारे पास सूडोपोडिया, ये तो हमारे प्रोटोजोआ के पास होते हैं, पैरापोडिया और सीटे ये एनालिड्स में पाए जाते हैं। Tube feet are the locomotory organs of echinoderms. इसी के साथ भाई हमारे Top 50 questions खत्म होते हैं नॉन कॉर्डेट्स के। अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई सवाल है जो यहाँ पर हमने कवर नहीं किया तो ये बात मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताओ, या अगर कोई सवाल आपने कहीं और देखा और आपको उसमें डिफिकल्टी आ रही है तो वो भी यहाँ पर शेयर करो, मिलकर उसे सॉल्व करेंगे। कल मिलते हैं हम कॉर्डेट्स के ऐसे ही 50 सवाल लेकर, तो लेक्चर टाइम से लगाना, पीवाईक्यूज और एग्जाम्पलर सॉल्व करना, और फिर यहाँ पर बड़ी तेजी से हम Top 50 questions अपने कॉर्डेट्स के भी कवर करके animal kingdom चैप्टर डन कर देंगे। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में।